हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Dori Loops के साथ स्लीव का एकदम नया और बेहद खूबसूरत डिज़ाइन बनाएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी ये स्लीव कट करके रख ली है। ये मैंने हाफ स्लीव कट की है। इसकी जो लेंथ है ना वो मैंने लगभग नौ इंच कट की है और इसकी जो मोहरी है ना आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मैंने लगभग छः इंच रखी है। अब हमने ना इसके नीचे Frill वाला पैटर्न स्टिच करना है, तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो Frill वाला पैटर्न रेडी करने के लिए मैंने सेम स्लीव वाला ही फैब्रिक कट किया है। ये चौड़ाई में लगभग साढ़े आठ इंच रखा है मैंने और लंबाई में हमारी जितनी स्लीव की मोहरी है ना उससे आपने डबल रखना है। तो अब हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। ऐसे हमने इसमें गेदर की प्लेट्स डालनी है। ये रैंडम डलती हैं, एक जैसी नहीं होती। इस तरीके से हमने नीचे से फैब्रिक को इकट्ठे करते जाना है और ऊपर की तरफ रफ स्टिच करते जाना है।
तो ऐसे हमने एक साइड पे गेदर की प्लेट्स लगा ली हैं। ऐसे ही अब हमने दूसरी साइड पे भी प्लेट्स लगा लेनी हैं।
ऐसे इसमें प्लेट्स डालते हुए हमें इसे उतना रेडी कर लेना है जितनी हमने अपनी स्लीव की मोहरी रेडी करनी है। तो ये देखिए मैंने दोनों तरफ ऐसे प्लेट्स डाल ली हैं। अब हम इस पैटर्न को अपनी स्लीव के साथ स्टिच करेंगे। तो स्लीव को ऐसे हम सीधा करके रखेंगे और ये वाले पैटर्न को ना इसके ऊपर हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे। दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे यहाँ से इस तरीके से, और यहाँ पे ना ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाएंगे जिससे हमने प्लेट्स लगाई हैं। तो ये वाली सिलाई हमने ऐसे लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को ना ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे इस तरीके से और यहाँ पे ना इसके किनारे पे एक सिलाई लगा लेंगे। तो ऐसे हमारा ये Frill वाला पैटर्न ना स्लीव के साथ स्टिच हो गया है। अब हमने इसे नीचे से फोल्ड करना है। तो इसे नीचे से फोल्ड करने के लिए मैंने सेम स्लीव वाला ही फैब्रिक कट किया है। ये लगभग चार इंच चौड़ा रखा है मैंने और लंबाई में ये उतना ही है जितनी हमने स्लीव की मोहरी रेडी करनी है। और इसकी उल्टी साइड पे ना ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है, इससे फिनिशिंग अच्छी आती है। अब हमने इस वाले फैब्रिक को ऐसे सीधा करके रखना और स्लीव को ना इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे और यहाँ पे ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाएंगे जिससे हमने प्लेट्स लगाई हैं। तो ये देखिए यहाँ पे भी हमने ऐसे सिलाई लगा ली है। अब हम अपनी स्लीव को सीधा कर लेते हैं। तो ऐसे हमने अपनी स्लीव को सीधा कर लिया। अब हम इस पट्टी को ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और यहाँ पे एक किनारे की सिलाई लगा लेंगे।
तो यहाँ पे हमने ऐसे किनारे की सिलाई भी लगा ली है और इस पट्टी पे ना मैंने एक सीधा सीधा मार्क किया है जो ऊपर से लगभग आधा इंच नीचे किया है। अब हमें इसी मार्किंग के ऊपर ना अपने डोरी लूप रखते हुए स्टिच करने हैं। तो उसके लिए डोरी को मैंने पहले से तैयार करके रखा है। अब हमें इससे ना छोटे छोटे पीसेस कट कर लेने हैं लगभग तीन तीन इंच के। तो डोरी से सारे पीसेस हमने ऐसे कट कर लिए हैं। अब हम इनके लूप बनाएंगे और अपनी ये वाली पट्टी के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो ऐसे एक डोरी लेंगे और उसका ना ऐसे एक लूप बनाएंगे खुला सा, इस तरीके से लूप बना के ना ऐसे रखेंगे अपनी मार्किंग के ऊपर और इसी के बीच में ना एक और लूप हम इस तरीके से रखेंगे ऐसे, बिल्कुल इसके साथ में ही ऐसे रखेंगे दोनों लूप को और यहाँ पे ना अपनी मार्किंग के ऊपर ऊपर सिलाई लगा देंगे। एक सेट हमने लूप का ऐसे स्टिच कर लिया। अब हमने एक पैर का गैप लेना है और दूसरे लूप को भी उसी तरीके से खुला और फिर इसके बीच में ही दूसरा लूप ऐसे इस तरीके से सेट करके रखते हुए ना हमने लूप को स्टिच कर लेना है। तो ऐसे ही हम दो दो लूप के सेट को ना स्टिच करते जाएंगे। तो ये देखिए हमने सारे Dori Loops ऐसे स्टिच कर लिए हैं। अब हमें इसे नीचे से फोल्ड करना है। तो इसे नीचे से फोल्ड करने के लिए ना हम आधा इंच पहले इसे ऊपर की तरफ ऐसे फोल्ड करेंगे, ऐसे फोल्ड करेंगे। उसके बाद ना इसे फोल्ड करके ऐसे रखेंगे अपने लूप्स के ऊपर और यहाँ पे ना किनारे की सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने किनारे की सिलाई भी ऐसे लगा ली है। अब हम इसे ऐसे पीछे की तरफ फोल्ड कर देंगे और लूप्स को ना ऐसे नीचे की तरफ लाते हुए यहाँ पे हम एक किनारे की सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे भी हमने ऐसे किनारे की सिलाई लगा ली है और देखिए कितना खूबसूरत और एकदम नया हमारा ये sleeve design बन के ऐसे तैयार हुआ है। तो अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं।
तो इससे फिटिंग की सिलाई भी लग गई है और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये sleeve design बन के ऐसे तैयार हुआ है। तो आप भी अपनी kurti पे ये वाला sleeve design ज़रूर ट्राई करें। तो जब हम इसे पहनेंगे तो ये कुछ ऐसे आ जाएगा। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना, बहुत ही ट्रेंडी है ये sleeve design आजकल। तो आप भी ये वाला sleeve design अपनी kurti पे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.